नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए UP pharmacist pharmacy council of India election list 2021 जो जारी हो गई है, उसको कैसे चेक करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे सभी फार्मासिस्ट भाई बंधुओं को, बहनों को यह न्यूज़ मिल जाए, वह अपना PCI VOTER इलेक्शन लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकें। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपनी पहचान बता रहे हैं कि ये देखिए फार्मासिस्ट का लोगो है। एक फार्मासिस्ट का जो लोगो होता है यही होता है दोस्तों, और बहुत मेहनत करने के बाद यह लोगो हम लोग को मिलता है। रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट, जब हम पीसीआई में रजिस्टर्ड हो जाते हैं तब ही जाके हम रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट कहलाते हैं। ये हमारा सिंबल और लोगो है। यह लोगो लेने के लिए हमें बहुत कड़ी मेहनत करनी पड़ती है पड़ती है। इसके बाद भी हमारी पहचान नहीं हो पाती है, हमको नज़रअंदाज कर दिया जाता है। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूँ। आपको अपना पीसीआई में जो वोटर लिस्ट का नाम है कैसे चेक करना है, आपको UP pharmacy council dot com election 2021 dot H T M L पर आप जाकर इस साइट पर जाएंगे तो आपको एक पेज खुलकर आएगा। अग, आप अगर अपना फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्ट्रेशन कराए हैं तो वही रजिस्ट्रेशन नंबर जो रहेगा आपका, इसमें अप्लाई करना पड़ेगा, उसको क्लिक करना पड़ेगा और इंटर करने के बाद आप उसमें देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं जो ये अपडेट बता रहा हूँ बहुत बड़ी अपडेट है। इससे हो सकता है हमारी पहचान लोगों तक पहुँचे, सरकार भी जाने कि फार्मासिस्ट भी क्या होते हैं। तो दोस्तों, जो पेज खुलकर आएगा इस तरह आएगा, election list 2021, enter registration number to search. आप इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और उसके पास सर्च करेंगे तो आपका रिकॉर्ड जो रहेगा वो प्राप्त हो जाएगा। आपके नाम से, पिताजी का नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर, पूरा एड्रेस पूरा ऐसे खुलकर आएगा, आप जिस भी ज़िले से हैं। तो दोस्तों, मैं आप लोग से यही कहूँगा कि जल्द से जल्द आप लोग यह अपना इलेक्शन लिस्ट में नाम देख लें। अगर ना हो तो एक हम लोगों का बहुत बड़ा संगठन चल रहा है, अगर इलेक्शन लिस्ट में अगर आपका नाम ना हो तो एक संगठन चल रहा है, उसका नाम है A B P A, Akhil Bharatiya pharmacist association. यह हमारा संघ बहुत बड़ा संघ है दोस्तों, और बहुत दूर तक फैल चुका है और सभी लोग यह जान गए हैं, हर ज़िले में एबीपीए का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, मंत्री, महामंत्री सब लोग हैं इसमें। अगर आपका इस लिस्ट में नाम नहीं है तो आप अपने अध्यक्ष से कहिए, अपने ज़िले के अध्यक्ष से कहिए, उपाध्यक्ष से कहिए, मंत्री से कहिए, महामंत्री से कहिए कि मेरा इस लिस्ट में नाम नहीं है, तो वह जो है आपका फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का जो वोटर इलेक्शन लिस्ट है उसमें आपका ऐड करवा सकते हैं। तो दोस्तों, यह बहुत बड़ी खुशखबरी है और बहुत बड़ी बात है। इसमें आप अपना स्वतंत्र हो सकते हैं कि हमें किस का चुनाव करना है, क्योंकि PCI में आजकल आप लोग देख ही रहे हैं, अगर हमें रिन्यूअल कराना हो रहा है और रजिस्ट्रेशन कराना हो रहा है, न्यू रजिस्ट्रेशन या ओल्ड रजिस्ट्रेशन जो है उसको रिन्यू कराना पड़ रहा है, तो कितनी दिक्कत होती है। तो हमें लगता है दोस्तों, यह इलेक्शन जो अभी नाम आप लोग चेक कर लेंगे इस लिस्ट में, हो सकता है भविष्य में इलेक्शन हो तो हमारे ही बीच के साथी जो भी अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, मंत्री, महामंत्री पचहत्तर जिलों में से कोई भी हैं तो वहाँ पर रहेंगे तो हो सकता है हम लोगों का काम आसानी से हो जाए। और भविष्य में जो भी वैकेंसी आए, हो सकता है इसी के अनुसार जो पहले सीनियरिटी बेस पे होती थी उसी के अनुसार हो। ये सब जब अपने एसोसिएशन के मंत्री, महामंत्री, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष महोदय जी लोग रहेंगे तो हो सकता है हम लोगों को भी भविष्य में नौकरी मिल सकती है। तो दोस्तों, मैं आज अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को ये अपडेट दिया हूँ कि फार्मासिस्ट का जो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया में इलेक्शन वोटर लिस्ट है उसको कैसे चेक करना है। सबसे पहले आप लोग ये चेक करिए, अगर आप लोग को जानकारी नहीं है तो आप सबसे पहले एबीपीए संगठन के अध्यक्ष से संपर्क करें, क्योंकि यह संगठन बहुत मजबूती से आगे बढ़ रहा है, जिससे हमारे हक का जो है वह पहचान हो सके कि हमारा क्या हक है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। फार्मासिस्ट से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट आती है तो मैं सबसे पहले आप लोगों को अपने चैनल के माध्यम से बताऊंगा कि क्या करना है, क्या नहीं करना है। दोस्तों, तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, सभी भाई बंधुओं को यह न्यूज़ मिल जाए और अपना वोटर लिस्ट जो PCI का है उसमें अपना नाम चेक कर सकें। धन्यवाद।